cake को बेक करने के लिए सबसे पहले हम cake टिन रेडी कर लेंगे। इसके लिए हमने लिया है ये cake टिन। इसे हम ऑयल से अच्छी तरह से ग्रीस कर देंगे। cake टिन के साइड में भी हम अच्छी तरह से ऑयल लगा देंगे। ये लिया है हमने एक बटर पेपर। इस बटर पेपर को हम इस cake टिन के अंदर प्लेस कर देंगे। आप यहाँ पर बटर पेपर की जगह सिंपल वाले पेपर को भी ऑयल से ग्रीस करके उसका भी यूज़ कर सकते हैं, या फिर आप cake टिन को मैदे से भी डस्ट कर सकते हैं। इस बटर पेपर के ऊपर भी हम अच्छी तरह से ऑयल लगा देंगे। ये देखिए हमारा cake टिन रेडी है। अब इसे हम रखेंगे एक साइड में। जैसा कि आज हम बना रहे हैं Chocolate Banana Cake, इसके लिए हमने यहाँ पर लिए हैं तीन बनानास। ये ओवर राइप बनानास हैं। इसका यूज़ हम यहाँ पर cake बनाने के लिए करेंगे। ये थोड़े छोटे साइज़ के बनाना है, इसीलिए हमने यहाँ पर तीन लिए हैं। अगर थोड़े मीडियम साइज़ के बनाना आपके पास हैं तो दो बनाना इस cake को बनाने के लिए सफिशिएंट है। ये लिया है हमने एक ब्लेंडिंग जार। इस ब्लेंडिंग जार के अंदर हम इन बनाना को इस तरह से कट करके इसके अंदर ऐड करेंगे। अब इस ब्लेंडिंग जार में हम ऐड करेंगे हाफ कप पाउडर्ड शुगर और वन फोर्थ कप अनफ्लेवर्ड ऑयल। अब इन तीनों इंग्रेडिएंट्स को बनाना, शुगर और ऑयल को हम अच्छी तरह से ब्लेंड कर लेंगे। इस ब्लेंड किए हुए मिक्सचर को हम इस मिक्सिंग बोल में निकाल लेंगे। अब इसके अंदर हम ऐड करेंगे ड्राई इंग्रेडिएंट्स। इसके लिए हमने ये लिए है एक छन्नी। इसमें हम डालेंगे एक कप मैदा, एक चौथाई कप कोकोआ पाउडर। आप कोकोआ पाउडर की जगह इस तरह का जो हर्शीज़ का चॉकलेट सिरप आता है इसका यूज़ भी कर सकते हैं, या फिर डेयरी मिल्क या कोई और चॉकलेट को मेल्ट करके भी इसके अंदर ऐड कर सकते हैं, क्योंकि हमें इस cake के अंदर चॉकलेटी फ्लेवर देना है। यहाँ पर हम ऐड कर रहे हैं कोकोआ पाउडर। ये अनस्वीटेंड कोकोआ पाउडर है। अब इसके अंदर हम ऐड करेंगे one teaspoon baking powder, half teaspoon baking soda या खाने वाला सोडा। इन सभी ड्राई इंग्रेडिएंट्स को हम इस तरह से छान लेंगे जिससे कि ये अच्छी तरह से मिक्स हो जाएंगे।
अब इन ड्राई और वेट इंग्रेडिएंट्स को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये लिया है हमने हाफ कप मिल्क। ये मिल्क रूम टेम्परेचर पर है, ना तो ये बहुत ज़्यादा गर्म है ना ही बहुत ज़्यादा ठंडा है। अब धीरे-धीरे करके हम इस मिक्सचर के अंदर ये मिल्क ऐड करेंगे और इसे मिक्स करते जाएंगे। हमें बैटर में मिल्क धीरे-धीरे करके ही ऐड करना है। अगर सारा मिल्क हम एक साथ ऐड कर देंगे तो हो सकता है कि हमारा cake का जो बैटर है वो थोड़ा सा पतला हो जाए, फिर हमें सारे इंग्रेडिएंट्स की क्वांटिटी को इसके अंदर बढ़ाना पड़ेगा। ये देखिए, इस cake के बैटर में हमने जो आधा कप मिल्क लिया था वो पूरा हमने इसके अंदर ऐड कर दिया है और इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं, कुछ इस तरह की इसकी कंसिस्टेंसी है। इस तरह की जो रिबन कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं। इस बैटर को जब मैं ऊपर से इस तरह से गिरा रही हूँ तो ये देखिए फ्लोइंग रिबन कंसिस्टेंसी इसकी आ रही है। इस तरह का रिबन जो है वो बनना चाहिए। यही हमारे cake के बैटर के लिए एक परफेक्ट कंसिस्टेंसी होती है। इस cake के बैटर को बनाने के लिए आपको एक या दो टेबल स्पून मिल्क कम या ज़्यादा भी लग सकता है। तो आप इस तरह की इसकी कंसिस्टेंसी देख लें और उसके अकॉर्डिंग ही इसको बनाएं। यहाँ पर हमने लिया है तीन टेबल स्पून चोको चिप्स। इसके अंदर हम ऐड करेंगे वन टेबल स्पून मैदा और इसे अच्छी तरह से मैदे के साथ मिक्स कर लेंगे। इस तरह से चोको चिप्स को जब हम मैदे के साथ डस्ट करके ऐड करेंगे तो ये पूरे cake में इवनली फैलेगा। चोको चिप्स को हम इस cake के बैटर में अच्छी तरह से फोल्ड कर लेंगे। आप यहाँ पर चोको चिप्स की जगह अपनी पसंद के कोई भी ड्राई फ्रूट्स को अच्छी तरह से चॉप करके उसको भी इसमें यूज़ कर सकते हैं, या विदाउट चोको चिप्स और विदाउट ड्राई फ्रूट्स भी आप इस cake को बना सकते हैं। लास्ट में इस cake के बैटर में हम ऐड करेंगे वन टीस्पून विनेगर। आप यहाँ पर विनेगर की जगह दो टीस्पून लेमन जूस का भी यूज़ कर सकते हैं, या फिर one fourth cup fresh curd का यूज़ भी आप इस cake के बैटर में कर सकते हैं। अब हम इसे लाइट हैंड से पूरे बैटर में अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। cake का बैटर अब रेडी है। अब इमीडिएटली हम इस cake के बैटर को ट्रांसफ़र करेंगे इस cake टिन में। बैटर रेडी होने के बाद हमें इस cake के बैटर को ज़्यादा देर तक ऐसे ही नहीं छोड़ना है। हमने इसके अंदर ऐड किया है विनेगर, बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा। इन तीनों के रिएक्शन से हमारा cake बहुत अच्छी तरह से फूलेगा और बहुत ही ज़्यादा स्पॉन्जी बनेगा। अब इस cake टिन को हम दो से तीन बार टैप करेंगे।
अब इस cake के ऊपर हम इस तरह से ये चोको चिप्स जो है वो पूरे cake के बैटर पर फैला देंगे, जिससे कि हमारा cake ऊपर से भी देखने में बहुत अच्छा दिखेगा। यहाँ पर हमने एक कढ़ाई को 8 से 10 मिनट के लिए लो फ्लेम पर प्रीहीट होने के लिए रख दिया था। इस कढ़ाई के अंदर हमने रखी है ये रिंग। अब इस cake टिन को हम आराम से रखेंगे इस रिंग के ऊपर और इस कढ़ाई को कवर करके लो टू मीडियम फ्लेम पर 40 से 45 मिनट तक cake को बेक कर लेंगे। और हाँ, अगर आप इस cake को माइक्रोवेव या कन्वेक्शन में बेक करना चाहते हैं तो इसके लिए आप अवन को 180 डिग्री सेंटीग्रेड पर प्रीहीट कर लें और 40 टू 45 मिनट्स तक cake को बेक कर लें, या फिर जब तक आपकी टूथपिक क्लीन नहीं आती है तब तक cake को बेक कर लें। cake को बेक होते हुए 40 मिनट्स हो चुके हैं। हम इसे एक बार चेक कर लेंगे। cake अच्छी तरह से बेक हुआ है या नहीं, इसे चेक करने के लिए हमने लिए एक टूथपिक। इस टूथपिक को हम cake के सेंटर में इस तरह से इंसर्ट करेंगे और ये देखिए, आप देख सकते हैं हमारी टूथपिक बिल्कुल क्लीन निकल कर बाहर आई है। इसका मतलब cake अच्छी तरह से बेक हो गया है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे। cake को बेक होने के टाइम में वेरिएशन हो सकता है, इसीलिए आप 30 मिनट्स के बाद एक बार cake को चेक कर लें कि वो अच्छी तरह से बेक हुआ है या नहीं। आपको cake की ये टॉप लेयर थोड़ी सी अनइवन सी दिख रही होगी। एक्चुअल ये जो हमने थाली इसके ऊपर ढकी थी तो ये आप देख सकते हैं इस तरह से ये बैटर जो है इसके ऊपर फूलने के बाद लग गया था। इस वजह से हमारा जो cake है इसकी टॉप लेयर थोड़ी सी अनइवन हो गई है। आप cake को बेक करते समय जो भी थाली या ढक्कन इसके ऊपर ढकें तो थोड़ा सा ध्यान रखें कि वो थोड़ा सा हाइटेड हो, जिसकी वजह से cake फूलने के बाद उसके ऊपर टच ना हो। cake टिन को हमने कढ़ाई से बाहर निकाल लिया है। ये लिया है हमने एक नैपकिन। इस नैपकिन से इस तरह से हम इस cake को कवर कर देंगे, जिससे कि इसकी ऊपर की लेयर ड्राई नहीं होगी और इसे हम अच्छी तरह से ठंडा होने देंगे। उसके बाद हम इसे डिमोल्ड करेंगे। ये देखिए, cake अच्छी तरह से ठंडा हो गया है। अब हम इसे डिमोल्ड करेंगे। ये लिया है हमने एक नाइफ। इस नाइफ से हम cake की साइड्स को इस तरह से लूज़ कर लेंगे। वैसे cake जब अच्छी तरह से ठंडा हो जाता है तो वो अपने आप ही अपनी साइड्स को छोड़ देता है। अब इस cake टिन को हम इस तरह से पलटेंगे। ये देखिए कितना इजीली ये cake बाहर आ गया है। अब इसके ऊपर हमने जो बटर पेपर लगाया था, इस बटर पेपर को हम इस पे से रिमूव कर लेंगे।
अब इस cake को हम आराम से इस तरह से पलटकर सीधा कर लेंगे। इस cake को मैं आपको कट करके अंदर से भी दिखाती हूँ कि कितना ज़्यादा स्पॉन्जी cake ये बनकर तैयार हुआ है। ये देखिए, एक पीस मैं आपको पास से जूम करके भी दिखाती हूँ। ये देखिए, आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा स्पॉन्जी cake ये बनकर तैयार हुआ है। ये देखिए ये देखिए, एक पीस मैं आपको तोड़कर भी दिखाती हूँ। ये देखिए, बिल्कुल सॉफ्ट, एकदम रुई की तरह मुलायम ये cake हमारा बनकर तैयार हुआ है। ये देखिए, आपको मेरी आज की ये रेसिपी कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ और इस रेसिपी को आप एक बार अपने घर पर ज़रूर ट्राई करें। ये बहुत ही डिलीशियस, बहुत ही यम्मी cake बनकर तैयार होता है। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो मेरे वीडियोस को लाइक करें, इसे अपने फैमिली, फ्रेंड्स और सोशल मीडिया पर शेयर करें। और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जल्दी से सब्सक्राइब करें। Thank you, thank you so much for watching.